दूद मांगोगे तो खीर देंगे कश्मीर मांगोगे तो जीर देंगे ये हमारा हिंदुस्तान है और ये लाल खून सी खिंची लाइन हिंदुस्तान और पाकिस्तान को अलग करने वाली लाइन ओफ कंट्रोल है इस लाइन ओफ कंट्रोल पर बसा है बटालिक समुद्र तल से सोले हजार फुट उंचा सर्दी की तो बात ही दूर गर्मी के मौसम में भी यहां काताप मान शुनने से नीचे रहता है शायद ये जगह कुद्रत ने खुद के लिए बनाई है यहां इनसान तो क्या परिंदे भी अपना बसेरा नहीं बनाते हैं लेकिन देश वासियों के बसेरे सही सलामत रहें इसलिए हमारे फौजी यहां बारह महीने रहकर और दिन रात जाक कर सरहद की हिफाज़त करते हैं यह जान देने से नहीं डरते यह जान लेने से नहीं घबरते क्योंकि इनका मकसद है सरहत की निगेबानी करना और हिफाज़त करना उस मा की जिसके ये लाग वन्दी मातरम वन्दी मातरम और हेज दोगा में अव्यानी करना उसके लाग वाल येजित लाग म submit कंपनी मर्च। हैं लाइजा, हैं! लाइजी मीड़ी राइजा हैं लाइजा हैं लειति लाइजा लें लाइजा डि आराया है कपरी 903 एक आरे भाई रुप जाओ अरे रुप जॉप जाल देता हूँ अरे एक-एकर के देटा रुप जाओ भाई बैदा हूँ रुक को जाह सीत्पाई टारा से नात अरे ये गनमें प्रूप जाओ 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 देता हूँ आजी आजे कैप्टटन िशाद खान साहब आपका पार्सल मिधवीत गर्षियोगि कर दो संधी सें मभीगई पस्कुमिलेगी एक मिटIE अम्मी का खत आया है मेरे अजीज इर्शाद, खुदा तुम्हें और तुम्हारे साथियों को सलामत रखे तुम्हें अपने पिछले खत में लिखा था कि तुम्हें मेरी और गाउं की बहुत याद आती है तेरी दो माँ हैं बेटे, एक जिसने तुझे जनम दिया, तालीम दी, परवरिश की और दूसरी माँ है तेरी सर्जमी, जिसकी हिफाज़त के लिए तु सरद पर मौझूद है मैं तेरी दूसरी माँ का दूद्यानी अपने गाउं की मिट्टी भेज रही हूँ, इसे अपने माथे पर लगाना और अपना फर्ज निभाना, तेरी दोस्तों का ये कर्ज रहेगा मुझ पर, और इस देश की हर एक माँ पर, खुदा हाफिज, तुम्हारी अम्मी, अज़ माथे दोस्तों का दूसरी का ज़ commandments, और अम्मी, एक ये दो और आज फौजि भायू की आखरी वरमàiश है, है फिल्म मधूमती के गीत की बोल शेलेंदर के हैं धुन सलिल चौधरी की है और गाया है लता मंगेश करने और फर्माइश करने वाले हवलदार बखतावर सिंग सिपाही हुकम राम नायब सुवेदार विकरम सिंग और कैप्टन सी के चौधरी मैंने देखा विविस भारती वालों को पता नहीं आपसे क्या दुश्मनी है और इतने खत आप डालते हैं और मजालक कभी आपका नाम अनाउस हो जाए कैप्टन साब आखिर आपकी पसंद का गाना कुन सा है वह वह मैं तुझे बाद मैं पताऊंगा पहले मेरी पसंद का जोक सुन ओ कैप्टन साब आपके जोक में तो कभी हसी आती नहीं अरे यार वही पुराना स्टॉक होता ना जोक कभो भी क्या करें ओए ले टेस्ट आया वह साथ किया करना है वह आदमी बोला यार तू मेरी तड़ी बनादे तो न्य बोला साथ अपना छेरा तो और करो वर नहार कैसे बनाऊंगा तो आदमी बोला चातू ऐसरा कर मेरे बाली काट दे तो नाई हसने लगा बोला साथ क्यों मजाग करते हो मैं आपके बाल कैसे काट सकता हूं क्यों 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 सर ओ यार वो आदमी बिल्कुल गंजा था इसकी तरह में केली सर को में मुझे वापस कर देज़ सर मुझे ये तोपी नहीं दूगा तो नहीं दूगा मेरे जोग般 सटॉक के planets your universe दूँगा सर आप मुझे मारती है नर्मेरी टोपी मुझे वापस कर दिताय सर और क्यों है सर अगर बच्पन से मेरे सर पे बाल नहीं है तो इसमें मेरा का सूर है सर में स्कूल में पढ़ता था लड़किया मुझ पे हासा करती थी लड़किया मेरे सर फपड मारके भाग जाया करते थे सर दो बार मेरी शादी के लिए मेरा रिष्टा तय हुआ और दोनु बार टूट गया सर आप देख लेना सर जिस दिन में अपने देश के काम आ गया ना उस दिन सब को मुझे फक्र होगा कोई मुझ पर नहीं हाजेगा ओ यार पुरुशोत्तम तू तो एमोशनल हो गया और यार मुझे माफ कर दे थैंकिए सर अब है और फेर वी तू तो मेरा बाल्ड एंड ब्यूटिफुल है यार मेजर साब अभी अभी मैंने रेडियो पर ख़बर सुनी के श्री नगर के लाल चौक के फोजी केम पर आतंगवादियों ने आतंगाती अमला करके हमारे दस जवानों को मार दिया सर ये पा क Star चाथा क्या है कि इतनी मर्टबा मुझी खानी पडिष से ना तो वो खुदassy अमंना से जीता है ना हमें शांति से जीने देता hai जिकुलने करने किसे दान पर चलने वाले लोग हैं ना पहल करते ना करेंगे हमारी जंता चान से सोई इसलिए में जाकती रहना होगा यह तो पडोसियों को सोचना है कि एक हरकते करने के बाबवुजूद भी उनका सप्ना पूरा नहीं होगा तो सर यह लड़ाए एक ना एक दिन तो हम निप्टाई देंगे आप यह बताईए आपका वो सपना कैसे पूरा हुआ कौन सा सपना ओ वही सर करनल खन्ना की बेटी मिस सोनिया आपने उसे कैसे पटा लिया सर है सर हमने तो सुनाय कि अपनी नाग पर मक्षी तक भी नहीं यह बताली आता है और कहा था जो मुझे रेस में हराएगा उसकी गले में वर्माला डालूंगी आप लोगने जो भी सुना सब सच सुना सोनिया के साथ मेरी पहली मुलाकात ताब हुए जब उसने एक खुबसर सचाल टेर्रिस को पकने के लिए डाला था सुखिव दो दो पुझे लेके सुखिव मीने की मोला मीने की माला वे राजणा उसने पयाला वे राजणा मीने की माला वे राजणा उसने पयाला वे राजणा कितना संभारा मीने की माला वे राजणा वे राजणा चड़ती जवानी देख खेली कैसे साजन बेमान हो गया वे राय दामन होटो को एकैसा रंग तुछ से मिला है जब से मुझे तेरा संग बिला है अंगूरी आखे जो तुछ से लड़ गई ये ठक तक दिल गई तब से बढ़ गई अंगूरी आखे जो तुछ से लड़ गई ये ठक तक दिल गई तब से बढ़ गई पैरों का पिछवा आय राजणा पैरों का पिछवा आय राजणा कमर की करगन ओय राजणा सलमस तार ओय राजणा राज़ों के बाज़ रॉब निक पर खäंग। मैं राज़ों का पैरों से लगई प्रप्मस जब से लिपट गया तू मेरे मन से महक उठी है कैसी मेरे बदन से यही समा है जीले तुपल को कोई क्या जाने क्या हो कल को यह पागल सुल पे जोड़ उड़ जाए समझ ले साजन रहा न जाए माते का जूमर लोंग कहीरा ओए राजना काला दिये ओए राजना मीने के वाला ओए राजना फुस्न प्यारा ओए राजना कितना सबाला ओए राजना शिशे के बदन को है शिशे के बदन को मेरे तेरी प्रीत में है रंग डाला रंग डाला राजना फे राजना राजना फे राजना हाँ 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 नहीं हाँ हाँ दो जो जो कर घ्री घ्री है कर देंसे तुम प्रसेल में है Captain Sunya Khanna from Army Intelligence तुम क्या हम लोगों को बेवकॉप समझती हो तुम जैसे आर्मी वालों को मपनी चेम में रखकर घूमते हैं और हमारा मकसद कश्मीर को हिंदुस्तान चलग करके अपने पाकिस्तान में शामिल करना है और इंशालो हम अपने मकसद में काम्याब जरूर होंगे मैं तेरा वो हाश्र करूँगा कि आज के बाद कोई हिंदुस्तानी फाजी कश्मीर की सरत के निगेबानी नहीं कर पाएगा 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 अचान बाद काने निगेर ות योउड जानस बाद करू मेरे शाथ आज को जाने दो उसे साथेश को चाने दो हूमन बांब अपना आपको बास करदूऽए अँआ हम सब को जाने दो पाकिस्तान लड़ कर लेंगे जननत कश्वीर इस पर पाकिस्तान का हाग है हॉई मेर्ण तक दोड़ा दुआ अप्र जोड़ा दुआ मेजर अपने साथों के मात के संवधार तिर्फ तुम होगे मेजर। दिर्फ तुम। मेजर पर के तार उधाँ मेजर। मेरी मातरा मैजर। मेरी मातरा मैजर। अब जब आपकर दो मिज़र साप मुझे बाफ कर दो मुझे बाफ कर दो मुझे बाफ कर दो हमारे कश्मीर को हिंदोस्तान से अलग करेगा तुम्हारे मुल्क को तो बॉंब स्क्वाट बनाने पड़ते हैं लेकिन हमारा हर फॉजी अपनी हतेली पर तुम्हारी मौत लेकर घुमता है क्याप्टन अर्षद खान क्या सब्सक्राइब क्या सब्सक्राइब क्या तुम्हारा नाम गैलेंटरी वार्ड के लिए रेक्मेंट करूंगा सब्सक्राइब करेंगे और हिंदुस्तान की हर लड़की की तुम एक आइडल बन जाओगी वो किसी ब्यूटी कॉंटस में जाने की वजाए एक कैप्टन सोनिया जैसा बनना पसंद करेगी थैंक्यू सब्सक्राइब हिंदुस्तान का हर परिवार भगवान से प्रातना करे देखा कि घर में वेर क्यान सोनिय जैसी थी है थैंक्यूक क्यून और उर बस एक महने में तूम क्यादन से मेजर बन जाओगी में जोनिया से मिसस मैयर पर टा प्रताप सिं बन जाओगी ऐस सर यह जर मैं सिर्फ एक आर्मी कैप्टन ही नहीं बलके कामियाब अथलीट भी हूं एक एशियन गोल मेडलिस्ट हो तो आपने मेरे चालेंज के बारे में सुना ही होगा मैंने मिस को अपनी मिसिस बनाने के लिए सोच समझकरी फैसला किया है मेजर देखो मुझे तुम्हारा चैलेंज एक्सेप्ट है लेकिन मेरी भी एक शर्त है समय और दिन तुम तै करोगी लेकिन जगा मेरी पसंद की होगी ड़न तो कल सुभा आट बजे होगे है यह कहां ले जा रहे हो मुझे जब से मेरी पोस्टिंग यहां हुई है मैंने तो कोई ट्रैक फिल्ड नहीं देखा कैप्टन सोनिया हमने डिसाइड किया था कि टाइम और दिन तुम तै करोगी लेकिन जगा मेरी पसंद की होगी ठीक है चलो लिए फसक्टन साथ अँछर उस सम्सक्राइड कि अधे अभ्यू क्या है थंडी होगी सर इस तरह से मैंने अपनी महुपत हासिल की और बस चंद महीनों में मेरा घर भी पस जाएगा सर अमीने मेरे लड़की पसंद कर लिये बस हैड़कॉटर से इस बार मेरी छुटी मनजूर हो जाए मैं भी सगाई कर लूगा लेकिन अभी तुम्हें इंदिजार करना होगा क्योंकि जब तक यहां पहली बर्फ न पड़े यहां से न कोई जा सकता है ना किसी की छुटी मनजूर हो सकती है सर मैं अल्ला ताला से दुआ करता हूँ इस बार बर्फ चल्दी पड़े लाला का इक्बाल बुलंद हो लाला को परवरदिगार खुश रखें अल्ला लाला को बेशुमार दोलत और धन्दें जल टो लाला की साल गीडाई आने वाला उतार चादर चड़ाने वाला औरusi के मंदीर में बनी देरो वह जल चल तू भी हमारे साथ वहां वहां उत्जश्य है तुझे भी लाला की अन्स जरूर कुछ कुछ मिलेगा मुझे नहीं चाहिए लाला की खैरात और हमारे परिवार से उसकी भीकलेने वहाँ कोई नहीं जाएगा सत्या, ये क्या कह रहा है तू? मैं बिल्कुल ठीक है रहा भावी जब से मैंने गाउं में कदम रखा है गाउं का एक एक आदमी लाला के जन्म दिन का जश्न मना रहा है हम लोग किसाने भाईया खेती करके हम अपना पेट पाल सकते हैं हमें लाला की दयाप पर जिंदा रहने की कोई ज़रूत नहीं है लाला का इक्बाल बुलंदो अमीन अल्ला लाला को बेशुमार दौलत और धंदे आमें आपको सालगरें बहुत-बहुत मुबारक हो मैं दुवा करता हूँ मेरी यह जान भाईजान के काम हो अल्ला मेरे उम्र भी भाईजान को दे दे अल्ला मेरे भाई को लंबी उमर दाराज करे तांब मेरे मुबारक हो तुम लोग सिर्फ मेरे भाई नहीं ताकत हो मेरी मुझे फक्र है मेरे भाईयों पर मुबारक हो चरो भाई अलेको बालेको वालेको नहीं दू Hugo वालेको अलेको अलॉम कि नर्गिस मेरी नजरे किसे तलाश कर रही है जब मेरी आखों में शोग यह आ जाए जिससे देखकर मेरा दिल धड़क उठे जिस पर नजर बढ़ते ही मेरी आखे जमक उठे तो समचे ना मुझे उसी की तलाश है लाला का इक्बाल बुलंदो अमें लाला को दुनिया की सारी नह्मतों से नवाजे अमें ऑ्सिं को अश्हा मैंने शहा जो अमसे मेरा धिने नहीं आज़े आजिये आये लाला आये या मेरे मुला दुनिया की हर बला और मुसीबत से हमारे लाला की हफाज़त करना आमीन आमीन प्रुला आमीन तो आमीन याम हुष ए, हुष । हुष है इस लिए वह जो यह में आज ख़ह के दो चाहिए और चाहिए आज मैं यह खंजर तुम्हें तोफे में दे रहा हूं इसकी क्या जरूरत है साब जी आपकी बेशुमार ताकत और अम्यबों की दुआएं मेरे साथ हैं फिर भी अगर किसी ने गलती से जोनाबाद की तरफ बुरी नजर डाली या यह सर्जमी के साथ गद्दारी की तो यह खंजर उसके सीने में उतार देना जो हो कुम साब जी सुने की जैसी है मैं और देक्षा है मेरी जवानी सुने के जैसी है मेरी जवानी आके चुरा ले दिल बर जानी सुनिके जैसी है मेरी जवानी आके चुरा ले तो दिल बर जानी सारा जहां पड़ा है पीछे खुद को भला जबालू कैसे ते जा तुझ छला निशानी सुनिके जैसी है मेरी जवानी आके चुरा ले तो दिल बर जानी सुनिके चुरा निशानी सुनिके चुरा निशानी शोला दबा कबसे खड़कना जाए रे सीने में है जो दिल धड़कना जाए रे पलकों में मुझको बसा ले तू होटों से मुझको लगा ले तू हर जागिर है यह उसन तेरा तेरे लिए है सब कुछ मेरा फुरवान तुझ पे दिवानी आके चुरा ले तुद बर जानी सो तिंके जैसी है तेरी जवाली आपके चुरा ले तुद्र बर जानी आपके चुरा ले तुद्र बर जानी रेशम वाली चुनरी सरक गी जोबन से अब तो लिपट जातू अनाडी मेरे दामन से आलत है क्या कही नो जाए दूरी जरा सही नो जाए तूरी जरा सही ना जाए सु बादशाम मैं तेरी बेगम होगी कधी ये चोहत नाकम तेरी है ये जिन्दगानी आपके चुरा ले तू दिल बर जानी सु तेके ऐसी है जेरी जवादी आपके चुरा ले तू दिल बर जानी अलबक्ष जब भी तू मुझसे मिलना चाहते हो प्यार बरी बाते करना चाहते हो तो मुझे यहां ले आते हो क्यों क्योंकि अम्य अबू हमारी महपत के गवाँ है नर्गिस ये मुझे बच्पन में ही छोड़ पर चले गए थे मगर यहां आने के बाद ऐसा लगता है ये आज भी मेरे साथ हैं यहां आकर बड़ा सुकून मिलता है मुझे मैं इन से अपनी दिल की बाते कर लेता हूँ और यह मेरे हर सवाल का जवाब देते हैं अम्य और अबू से मेरे साथ निकाख करने के इजाज़त कब लोगा अलव्क्ष आम्य अबू के साथ मुझे लाला से भी इजाज़त लेनी पड़ेगी क्यों मेरे सर से अम्य अबू का साय उटजाने के बाद लाला ने ही मेरी इस मौसम की पहली बर्फ मुबारक हो नर्किस कैप्टन हर साल मुझे खासतोर से यहीं डिप्यूट किया जाता है लेकिन इस साल हेड़कॉर्टर ने मुझे नीचे जाने की मन्जूरी दे दी है बड़े खैरत की बात है सर वो इसलिए ताकि हम जैसे नहीं ऑफिसर्स भी आपकी तरह एक्सपिरियंस और ट्रेंट हो जाएं लेकिन इर्शाद तुमारी भी तो छुटी मन्जूर है सर मैंने छुटी कैंसल करा दिये मैं गाउन नहीं जाओंगा क्यों क्या हुआ तुमें तो अपनी मां की बहुत याद आती थी सर इस मां को छोड़कर आब उस मां के पास तब ही जाओंगा जब वो मुझे बुलाएगी और वैसे अब मुझे इसकी याद नहीं आती वो हर वक्त मेरे साथ है इर्शाद तुम लोग तीन ओफिसर्स हो और साथ जवान टोटल तस कुछ पैठी होंगे काफी है सर मौका पढ़ने पर एक एक सिपाई सवाल आग दुश्मन पर भारी पड़ेगा गुड मौनिंग सार गुड मौनिंग क्यों क्यापटन साथ इतने बड़े थेले में दुश्मनों का गोस्त ला रहे हैं ओए दुश्मनों का गोस्त तो हमारे यांके कुट्ते भी नहीं खाते हैं ओए तारा सिंग ओए मेरी चिठियां ले जा यार सिर्फ तरीक लिकर रोज एक पोस्त कर देना साथ मेरे गाउं से तो पोस्त अवे चार किलोमेटर दूर है आप किसी और को दे दीजिए रूप चन साहब पिछली मरतबा मेरी आधी चुटियां आपकी चिठियां डालने में गुजर गई थ आप भूला नात को दे दीजिए इसका बाप पोस्त मस्तर है क्या बात कर रहा है साब मेरा बाप तो दो साल पहले ही मर चुका है तब से मैंने पोस्त आफिसी जाना छोड़ दिया है कमाल है यार एक दिलेर सेंग सर ला तेरी चुठियां मैं पोस्त कर दूंगा ओ ओ ओ तैं इस दिन मेरी पसंद का राम के साथ आ गया उसके बाद हर जवान की जुबान पर वही गाना होगा अल दो बैस सर अब समझ में आया कि इतने बर्सों के बाद मेरी चुटी क्यों मन्सूर हुई क्यों सर वो कैप्टन सोनिया के बगल में देख रहे हो करनल करना को हां जी वो कैप्टन सोनिया के डैडी है यह उनकी अप्रोच की वजह से मुझे चुटी मिल गई है कैप्टन सोनिया या ग्र प्रदाप मेरे तुम्हें कितना मिस्किया नहीं करोगी तो मिस्स कहां से बनोगी मेजर प्रताप मौनिंग सर मौनिंग तुम्हारी छुटियां अभी तक शुरू नहीं हुई जो तुमने रोमान्ज शुरू कर दिया क्या आप मेरी छुटियां कैंसल कर देंगी सर अपसलिटली नौ बार्डर रोड श्रीनगर को जोड़ने वारा जो जो जोनाबाद का ब्रीज है वो क्रॉस करने के बाद तुम्हारी छुटियां शुरू होंगी अपर है कि अपर अपर सुटो कि अपरी है अबीज दोग्षा सर अपरी है क्यात्त। प्रोट्रोग्ण क्यात्त। हाहा भी खाहा भी ट्रीक्त कि युआ नहाँ तर मिल ठार्व कर तुआ तुआ तुआर कि अपनेर को तुआ। अब होग है अब टौनि जुरू हो एक गया पाकस्तान का नरहिए आस्तान सब्सक्राइब तर्हां थाम आले कम गलमस्तान वाले को मां असलाम नाला कुछ खबरी है वाजी कारवसरी नगर की तरफ रवाना हो चुका है इसके मायने वहां भी बर्फ पढ़नी चुरू हो गई ह यकीनन और मेजर प्रताप के चले जाने से हमारा रास्ता और भी साफ हो गया है इसी बात पर हमारी दावत खुबूल करें लाला अपने भाईयों के साथ हमारे गरीब खाने पर तश्रीफ लाएं आप ठीक है कल ही हम आपर भाईयों के साथ तुमारे दौलत खाने पर तश्रीफ लाएंगे खुशाम दीद खुदा हाफिस अलाफिस कि आजा बगतावर कि अग्याओ कि अग्याओ कि अग्याओ कि अग्याओ आये की अग्याओ ताहिका मेरा mex और हदे लो मजंच इसलड़िया खुस्जामदी खुश्जामदी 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 तुम्हारे मुबारक कॉद्ध मिया पड़े यहिहोरी ठी हमारे क्वान्दा लाला यहां तो पूरी जंग की तैयारी चल रही है गुलमस्तान बेशक जहाद कब वक्त आगया है लाला और इस मरतबा इंदुस्तानी फौच के दुबारा सरहत पर लोटने से पहले हम चौनाबाद को तोड़ के अपने अकब्से में कर लेंगे और इंशालला कश्मीर को हिंदुस्तान से अलग करके पाकस्तान में मिला लेंगे ये कैसी बाते कर रहो गुलमस्तान कश्मीर पाकस्तान में हर्गिस नहीं मिलेगा जैसा की तैय हुआ था मुझे आजाद कश्मीर चाहिए पुरा मुलक जिसका वजीर आजम बनना है मुझे और सिर्फ इसी वज़ा से मैं तुम लोगों का साथ दे रहा हूँ इंशालला वो परवाले ने चाहा तो ऐसे ही होगा लाला हत्यारों की पहली कंसाइनमेंट तो मिली चुकी होगी लाला हमारे यहां से और दो खेप रवाना होंगी पहली खेप में आड एक्स और जिलेटिन स्टिक्स होंगी और दूसरी खेप में कुछ लैंड माइन्स रॉकिट लांचर्स और मिसाइल्स होंगे तो ठीक है गुलमस्तान मैं अपने आदनियों के साथ जल्द से जल्द अलबक्ष को तुम्हारे पास भीजता हूं जाए शुक्रिया अलबक्ष अज मच्चा अलबक्ष अम्मी और अप्पु ने तुम्हारी चाधर को बूल नहीं की मेरा दिल खब्रा रहा है खुदा के बाते मच्चा अब अम्मी अबू की दुआए मेरे साथ है नर्किस लाला की जुबान मेरे लिए हुकम है और उसे निभाना मेरा फर्ज अलबक्ष यह इमाम जामिन ताबीस तुम्हें बांध रही हूँ खुदा तुम्हारी अफासत करें हर बला से महफूद रखें तुम्हें तूटकर गिरना अच्छा नहीं होता अलबक्ष मुझे टर है आज कोईनों कोई हाथसा जरूर होगा मेरे खाथी रुख जाओ अलबक्ष अपनी मुहबत की खाथी रुख जाओ फिर से तुम्हें रुखने के लिए कभी नहीं कहूंगी कभी नहीं ऐसा नहीं हो सकता नर्किस लाला खुद सरत पाढ़ जाकर इस काम के लिए जबान दे आये हैं अगर ये काम पूरा नहीं हुआ तो मैं लाला से नजरे कभी नहीं मिला पाऊंगा भरोसा रखो नर्किस अपनी महबत पर यकीन रखो मुझे कुछ भी नहीं होगा सब ठीक हो जाएगा खुद हाफिस खुद हाफिस ना चुडी खनकेगी ना पल छनकेगी ना गजरा में केगा ना कजरा बहकेगा ना जाओ ना जाओ ना जाओ ते आएगा ना जाओ छोड़के न जाओ पिया छोड़के न जाओ पिया तुझको मैंने ये दिल दे दिया तुझको मैंने ये दिल दे दिया प्यार मैंने तुझसे है किया तुझको मैंने ये दिल दे दिया तुझको मैंने ये दिल दे दिया तुझको मेनी ये दिल दे दिया तुझको मेनी ये दिल दे दिया नेन्द भी तुझको मेरा हूब भी तुझक बिना तेरे कैसे रहू ताम दुआई ये दर्द जुदाई गलाई से कैसे सूँ मौसम है यादों का कस्मों का बादों का आ करीब आ साथिया आ करीब आ साथिया तुझको मैने ये दिल ने दिया तुझको मैने ये दिल दे दिया होटार मेर का आ करीब आ साथिया होटार! होटार! आ दुझको मैं यादब पल के छुखा लो नजर में छुपा लो कहीं दूर जारे ना दू है तेरे मेरे बीच आया बातों उसे भी में आने ना दू बस इतना कहना है सांसों में रहना है चैन मेरा तूने ले लिया तुझको मैंने ये दिल दे दिया है तुझको मैंने ये दिल दे दिया अश्या, त्या तुझको मैंने बीच, तुझको मैंने ये दिल्ए कर सहाँ दुझको मैंने येिया कि अश्राम अलेकुम वालेकुम असलाम अलबक्ष लाला वाकई बहुत खुश किसमत इनसान है कि उसे तुछ जैसा वफदार नेक और इमानदार आदमी मिला है कि मैं तो लाला की खाक के बराबर भी लाला तो फरिष्टा है मेरे लिए इसलिए मैं अपने मुल्क के जवानों से चुपकर लाला के लिए काम करता हूं साबाश सामान लाद दो पते हमारी होगी सामा में ये के लु़ा है सामा भी पर आप गोल्फार्म अपने फौजी भाईंपर गोलिया क्यों चला रहे हो अगर हम गोली नहीं चलाएंगे अलबक्ष तो ये भून डालेंगे मैं मैं सब को बचा कर ले जाओंगा यहां से लेकिन गोली मद चलाओ मेरी टॉपी नाएंग चौट दो अजाओ लाला ने फौजीयों से बचा कर सामन लाने के लिए जरूर का था पर उन पर गोली चलाने के लिए कभी नहीं का था लुक जाओ खोली मद चलाओ यह हमारे जवान है मैं तुमको यहां से बचा कर ले जाओंगा चलो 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 मेरे साथ चलो कुछ लाओ सबार यहमार छिको कुछलो आप आपिला हूँ किदर गैस थाने कुछ पेटिये धूड़ उन कमीनों को वह इस हाथसे पर मैंनों जोग याद आगया सबी सीरिस सार वान जबानों को गोली लगी है चले येस यूर राइट सेंजय प्रभागा लेस गोबैक आगाए चल्दी कर चल्दी वन जमानों को लेडा बंकर आपकर के लिए पर शॉत्तम में वैर से रगाए अलफा बंकर बंकर में खरेल ए चल्दी आलफा-1-2-2-1 एना ऑज्जाए जाता एक हम आप आपारा हूए प्राइब से जाता है चालीवन शीगिंग बोलो दिलिर सिंग क्या भाध है आप अप यह निटने पाग्या भी अमारा एक यह फ्रेट जाताए यह कंट अप्राइब अप्र अर्मीड दोन दोन तरफ से गोलिए चली सब्सक्राइब क्या है रेडियो पर मेरी परवाईश का अभी तक नहीं बजा है सब्सक्राइब कैप्टिन दिलेर सिंग मैं तुम्हारे लेटर्स पोस्ट करता रहा हूं ओवर औन आउट थैंक यू सर थैंक यू वेरी मुच खुच और सोट मुच और झाल इनके अब ठीक है सर साला जबशी पाकिस्तान बना है यह हमसे लगातार पंगा ले रहे हैं ओई यह पाकिस्तानी यह नहीं समझ दे कि अगर हिंदुस्तान की सारी जंता उनके बॉर्डर पर खड़े होकर यह कर देना हां तो सारे पाकिस्तान मे मैं बाड़ा जाएगी क्या बात है हां साले दोगले समझ देने हैं हाँ हाँ ाल प्लॉद झाल प्लॉद थाना अलबाट झाल लाक्ट इड है लाक्ट वाक्ट लाक्ट यह सब कैसे हुआ अलबक्ष मैं तुम्हें रोक रही थी ना पर तुमने मेरी बात नहीं मानी मुझे डर था कि कुछ न कुछ जरूर होगा आखिर वही हुआ ना खुदा ना करे अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो मैं भी कुछ कुछी कर लेती खुदा पर भरोसा रखो नर्किस वो सब की इफाज़त करता है एक बात कहूं अलबक्ष बोलो नर्किस तुम्हें मेरे मुहपत का वास्ता सरहत के उस पार जाना छोड़ दो मैं लाला के लिए काम करना नहीं छोड़ सकता नर्किस लाला के लिए तो तुम आज तक काम करते रहे है अलबक्ष पर कल्दों में अपनी भी तो जिन्दगी गुजारनी है मैं तो सिर्फ इतना चाहती हूँ कि तुम लाला से अपने लिए थोड़ी से जमीन मंग लो और उसमें जो अनाज पैदा होगा उससे हम अपना गुजर बसर कर लेंगे कम से कम सुकून और इत्मिनान की जिन्दगी तो जी सकेंगे लो तुमारा घर आ गया अलबक्ष तुम लाला से जमीन के बारे में बात जरूर करना मैं साब जी से बात करूंगा आओ अलबक्ष आओ मामुली से जख्म है साब जी गोली चूकर निकल गई किसकी गोली हमारे वतन के जवानों की है तुम लोगों किसीने परशाना तो नहीं नहीं साब जी कि अलबक्ष कि आज मैं बताता हूं कि मैं तुमसे इतनी महबत क्यों करता हूं कि यह जो कुछ भी तुम कर रहे हो इसके पीछे मेरा बहुत बड़ा मक्सद है कि आओ मेरे साथ कि अब और अफाए जानते हो तुम मैं यह त्यार पड़ो सी मुलक से क्यों मंगवाता हूं कि हमारे जागिरदार और समिदार इने खरीदते हैं ताकि वो जंगली जानवारों से गांवालों की जान बचा सकें वक्त आने पे यही हत्यार में पुलिस वालों को भी देता हूं जिससे वो हमारे अवाम की हिफाज़त कर सकें और इससे जो भी आमदनी होती है उसे में जोनाबाद के लिए खर्च करता हूं ताकि जोनाबाद में हमारी हुकुमत बनी रहे यही हमारा कारोबार अलबक्ष यही हमारा धन्दा साब जी आपके बेहसाब ऐसा आने मुझ पर एक और महरबानी कीजिए जो मेरी खातिर अपना खून बहा सकता है क्या लाला उस पहसान नहीं कर सकता बोलो अलबक्ष साब जी जहां जहां तक निगाज आ सकती है पूरे जोनाबाद में आपी की हुकुमत है आपी की जमीन है साब जी मुझे खेत का एक छोटा सा टुकड़ा चाहिए अलबक्ष जिस जमीन की तरफ तुम इशारा करोगे वो जमीन तुम्हारी पर मेरी खातिर तुम्हें सालिक कड़ा इम्तिहां देना होगा वो क्या साब जी इस बार गोडों की दौड में तुम्हें जोनाबाद का जंडा ले जाकर टेक्री पर गाड़ना होगा और ये दौड जीतकर अलबक्ष तुम्हें सारी वादियों में लाला का रुद्बा बढ़ाना होगा इंशाल्ला साब जी सब्सक्राइब होगा इस सब्सक्राइब होगा इसका मतलब या तो ड्रग पेडलिंग कर रहे थे या वेपन्स की स्मंग्लिंग कर रहे थे तुम उन मेंसे किसी को पहचान सकते हो जी कम उन मेंसे किसी की सूरत पहचानते हो तुम सर मुझे सिर्फ एक चहरा याद है उन छेयों में से तुम्हें किसी का चहरा याद है तुन्दा दुन्दा एक का चरह यादे साथ वो अपने साथियों से कुछ क्या रहा था तुम अपने इंटेलिजन्स डिपार्टमन के एक्सपर्ट को बिठा और फॉजियों के बता हुए हुलिय के मुताबक उसका स्केच तयार करो तुम्हें अपने शान और इजत तुम्हारे हवाले कर रहा है अबक्ष्ण इसे बड़करार रखना तुम्हारे के विए तैयार होना है इसे हराना है इस बार वो हमसे नहीं जीत सके है इसे हराना है कि静 खञे दिदा wickedive हमावा सेगड्या है कि कि की हमावा मुझाई ए जाफ बंटी। थारा अढगा वशन्या हर भावा मुझे झातू डघतो श्टा । भेंग, आप सबस्टरा देंग आप cultivateपों है इॉ कर दधा हैं ये एार हैं मुत्तर कर देला भू आप हॉ आता है ये एव बाह कान आप्लाव 근के ने खॉ अल्वार्ण ओार्दीग अल्वार्ण 12 झाल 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 आज लाला का रुद्बा कायम हो गया अलबक्ष्ट आज तुमने लाला को जीत लिया तुम्हारी जीत की वज़े से हमारी बर्बादी हुई है लाला तुम्हारे घोडों की दौर ने हमारे खेट बर्बाद कर दिये है किसान की महिनत को अपने घोडों के तापों के नीचे रहन दाला हुई है कि हमारे बच्चों के मुह से निवाला चिनने वाले तुम कौन होते हो मैं अपने और अपने किसान भायों के नुकसान की भरपाई चाहता हूं लाला वर आज के बाद मैं ना सिर्फ तुम्हारे खिलाफ आवाज उठाऊंगा बलकि वेद्रोह भी करोगा लाला से नखर मिलाता, लाला से नखर मिलाता है लालासे विद्रोक करेगा То, लालासे विद्रोक करेगा अलबज 근데 यह क्यों करेए अलौम अलबज ह करूड चुआदे, लवक्स, चुडदे मेरे भाई को, उस्धेर क्या पिसारा है जोड़े मेरे भाई को लाला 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 इसा तुपारा कभी नी होगा मैं बाता करता हूं इसकी पहली और आखरी भूल समजके इसे माफ कर दो लाला अलबाफ जाला! जाला! नरिकल? नरिकल? आरिकल? कर दो कर दो कर दो कर दो कि ऐसस्लाम sparked Walaykum Assalam लाला अब तक जो हतियार हमारे पास थे वह हमने हमारे लोगों में बाड़ दी गुल्मस्तान हमें और हमारी सरकार को तुम पर नाज है लाला शुक्रिया अलबक्ष को रवाना कर दो ताकि जल से जल हम हत्यारों के आखरी किष्ट भेज सकें हम हत्यार बांडते रहेंगे या उनका इस्तमाल भी करेंगे नई लाला जैसे ही आखरी खेप वहां पहुंचेगी तुम लोग गाउं से कब्जा करना शुरू कर देना और हम तो यहां की फौजी ठीकानों से जिहाद शुरू कर देंगे खुदा हाफिज खुदा हाफिज पाकिस्तान का ना रहें है है सिकात देंके रहेंगे है पुलमस्तान लाला हिंदुस्तान के साथ डबल क्रॉस कर रहा है और लाला की वज़े से हमारा ये मिशन पूरा होगा वैसे जबान तो हमने लाला को दे रखी है पर इसका मतलब ये तो नहीं कि लाला को कश्मीर का वजीर आजम बनाए जाए मुशर्फ साहब आज तक कभी ऐसा हुआ है कि हमने जबान दी और उसे पूरा किया तारीख कवा है हम पुराने दोगले हैं मुशर्फ साहब पीट पर ही चुरा कोंपा है भूल जाए लाला को जिस दिन जौनाबाद हमारे कप्जे में होगा पाकिस्तानी जंडे के साथ उसे भी वहीं लटका देंगे अलबाक्ष बैठ जा खान जी जनाब अलबाक्ष आया है लैंड माइंज लोड़ करवा दो जनाब को इस अलबाक्ष लाला का वफदर कुत्ता है आखरी जखीरा ले जाने आया है कुल मस्तान जैसे ही जखीरा लाला के पास पहुँचेगा तुम उस कमजर्व को हुख्म देना कि सबसे पहले बारूत से जोनाबाद ब्रिज को उड़ा दे ताकि कश्मीर से जोनाबाद कर जाए फिर ना हिंदुस्तान की फौजे जोनाबाद में घुस सकेंगी और ना ही उन्हें किसी तरह की मदद मिल सकेगी अब रिज के उड़ते ही हम लोग उपर से आर्मी चौक्षियों पर अटैक कर देंगे और जोनाबाद की तरफ से लाला अपने आदमियों के साथ हमला बोल देगा और एक बार जोनाबाद हमारे कपजे में आया पिर सब कुछ हमारी मुठी में होगा क्या पकवास कर रहा है गुलमस्तान किस जोनाबाद को अपने कबजे में लेने की बात कर रहा है कौन सा कश्मीर अपनी मुठी में लेना चाहता है किस लाला के बारे में बात कर रहा है तू हाँ चीर के रख दूँगा साले हरामी के पिल्लो अगर लाला के ओपर जूटा इल्साम लगाया चाप! आवाज नीची कर के बाद कर लाला का पिल्ला है तू और हकीकत ये है कि लाला भी मेरा कुटा है खामुश! खवीज की अुलाद? जूट बोल रहा है तू कोई अमनी जगह से नहीं लेगा वरना मैं इसकी कर्दन काड़ दूँगा चल कभी ने, चल लाला के पास और बोल दे अपने साथियों को अलबक्स को रोक कर दिखाए ख़दा कसम, आज अलबक्स तुम सब पर भारी पड़ेगा चल! रोको उन लोगो गोली में जलाना गुल मस्तान गोलत जाएगी तक एफ तक नुमने साथियों को और dif आषियों को धर दोर थारा हावी परिफली म Means बालैक rê fiction इंसे अंपने स्थाग्या खफशा कर तक ऑमने साथित कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो आहर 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 कि नीचे आओ साब जी देखो यह कमीन आपके बार में क्या पक्वास कर रहा है साब जी यह कहता है आप घदार हो इससे मिलकर जोनाबाद और कश्मीर को हिंदुस्तान से अलग करना चाहते हो बता दो इस कमीने को क्या वतन परस्तो आपके होते वे जोनाबाद का एक जर्रा भी तोड़के अलग नहीं किया जा सकता साब जी पीट पर खंजर घोपने वाला कि यह मादर खंजीर के उलाद कहता है आप इससे मिलें है हाँ मैं लोगों के साथ मिला हुआ हूँ फ़ें पर तु फाराम खौर इनको यह क्यों ले आई क्योंता एक कौन है मालिक है हमारे शाहिक है अकाय हमारी इनका नक Will doorway को मानना पड़ेगा ना अरे तो सिर्फ जोनाबाद और कश्मिर मांग रहे हैं अगर ये कहें तो इनके सामने हम हमारी गर्दन भी काट के रख देंगे नजरे नीची कार हराम गौर इसन मतने हमेड़े चाहं हम उजघने तो आजएगे कुरिक्षकर नीनल्ड़ चाहिए है निच्झाव खरते हैं गर्दन सब्सक्राव उखET ए्ट एजाओ, और विद आतार कुछ उड़ें, एड़ेंवेंवर हो आए कि उड़ेंवाथ, एड़ेंवाãyंवाओा, यवाअ, जिएंवाओाrous म कर फिरidir परलाग का कर दादानि खिर भरुम कर का बैदा झारी उस फिघमेत सीस बस लाला बस तेरा नमक जो मेरे खून में मिला हुआ था वो बाह दिया तुने अब जो कुछ भी मेरे जिसम में बचा है वो मेरी मा का दूद है और अपने वतन की इफाज़त के लिए मुझे अपनी मा का कर्श चुकाना है अगर मैं इसे यहां तक उठा कर ला सकता हूँ तो वहां भी ले जा सकता हूँ जा कानून इसे इसके गुनाव की सदा देगा चाल ठेहरो चाल चाल अलबक्स कौन है यह कहा that understandingmayे इसे यह पाकिस्तान का फोजी अफसर है सब्जी यह हमारे मुल्क में तोड़फ़व gauche द्रज नाहीं जेश़ग ग्ष लाग सअब दीवान जी अलबक्स की da पाकिस्तान से उठा लाया लाला और ये एक दूसरे से मिले हुए हैं हकीकत जानने के बाद साब जी लाला ने अलीखान जी इस गद्धार को उठा के सलागों के पीछे डाल दो जी और इसका क्या हश्र करना है वो मेरे हुक्म का इंतिजार करो जी हुजूर अगल मस्तान तेरे ने नक्ष तो बहुत अच्छे है लेकिन तरी मात बहुत पुरी होगी गुद मॉर्णिंग सर वेलकर मेजर प्रता वेलकर मॉर्णिंग आपने मुझे बुलाया सर यस मेजर बहुत जरूरी काम है आपसे मेजर आप मिशन पर तो जा रहे हैं जहां मैं भी आपके साथ हूं लेकिन यहां आपका एक मिशन अधूरा रहे गया है विच मिशन सर मैं बताता हूं पहले मेरी बात का जवाब दो मेजर प्रताप तुम कैप्टेन सोनिय से मोहबत करते हो कोई यसे तुम सोनिय से शादी करना चाहते हो यह सर कल शाम को मैं तुम दोने करना चाहता हूं यह सर वाट से कशुना साहर बो Lindsay की सगय मुपारख अब तैंक्यू तैंकिव देख भी माचु इशञेशन गॉरादा कुक्राएशन शाहर रंक यू, निध disappoint देखने को तुझ को मचल गया ये दिल हाथों से मेरे निगल गया ये दिल देखने को तुझ को मचल गया ये दिल हाथों से मेरे निगल गया ये दिल अखुडिये घुंगिटा उठा दे जगा मुखडा दिखा दे मूद दिखाई में तुलेले मेरी जा देखने को तुझ को मचल गया ये दिल हाथों से मेरे निगल गया ये दिल अखुडिये घुंगिटा उठा दे जड़ा मुखडा दिखा दे मूद दिखाई में तुलेले मेरी जा देखने को तुझ को मचल गया ये दिल हाथों से इसके निगल गया ये दिल कर दो कर दो कर दो कर देखो जोर, देखो मंटा, कैसे दोरी दाले रप मेरी रप कोई इसको सखाले ओए मानू मेरा कहना ओहीरी ये दिवानी एस न गटेगी तेरी तनहा जवानी यह न गलेगी तेरी दाल है कैसे मैं बताऊँ मेरा हाल है छोड़ दे सता ना मुझी यार उखुड़ ये घुंगटा उठा दे जरा मुखळा दिखा दे मुद काई में तुलेले मेरी जार तिखने को मुझ को मजल काया ये दिल पाने को मुझ को फिसल काया ये दिल फिसल काया ये दिननल इनल गाई प्रिंडती पई पाने को मेरी जிल पाने को मन शलन पूल ये लमोगंदा रही वैinken खोडल लेंगी आएगा जो मेरी घर अंगना उसको बनाँगी मैं सुपनों का सजना जी संपनों का सजना ओ इतना पता दे गब सहरा सा जाओ तुझको दुहन मैं पता के ले जाओ करना पड़ेगा एक जोर हाए कर ले तु मेरा एतबार हाए एतना मिलीगा मेरा प्यार ओ खुडिये घुंगटा उठा दे जगा मुखडा दिखा दे मुझ दिखाए में तुलेले मेरी जाँ देखने को तुझको मचल गया ये दिल हातों से मेरे निखल गया ये दिल ओ खुडिये घुंगटा उठा दे जगा मुखडा दिखा दे मुझ दिखाए में तुलेले मेरी जाँ देखने को तुझको मचल गया ये दिल हादों से मेरे निकल गया ये दिल को तुझको मुझे दिल देखने को तुझको मचल गया ये दिल हादों से मेरे ये दिल एट दोटो एटारा! हाहा! चित एरा! आए यह मोटा बुजे बहुत अच्छा लगता है कि वे एट पी अब हुआ नहीं और तेरी एट पी अब शुरू हो गई लाए तर दे हाँ गया फॉब्लम इसले में तो प्राइम फर्ट इसले में ग्यां एट पीम कि अब एब हो कि अज़िए कर लिया है तुने सराज में बाहर खुले में बैठके भी हुआ है कैप्टेन पुश्वत्तम आप यहीं बैठके प्यों बहुत थंड है तो क्या हुआ है और यह तेरा घर नहीं है यह बंकर है और हम लोग इंदोस्तान और पाकिस्तान के बॉर्डर पर बैटे तो कहा हुआ है वोए बार गोड़ीयां भी चल सकती है तू मर भी सकता है तो कहा हुआ है वो टुर नहीं चाहेगा मैं तेरा सि नियर अफश्व्टर हूँ और यह मेरा हुकूम है तो कहा है धे हुआ हैgesetz शाजूदान तो कदो पीछे चल बरि था अराम से तो यह से बाहर खुले वह शट अप यार तो क्या हुआ इडियट सर ये एट पीम पीने के बाद तो दुश्मन भी दोस्त हो जाते हैं और आप अपसमें लड़ रहे हूं तो क्या हुआ क्या हुआ चाली वन तो अल्फा वन ओवर ओ अल्फा वन स्पीकिंग सार गुड़ मॉर्निंग में इदर इदर बड़ी थन पड़ लई है आपकी तरफ कोई नया डिस्क्रिप्शन दिया है क्याप्टिन सोनिया ने उस टेरिस्ट का एक स्केश दियार किया है तुम्हें ये पता करना है क कि कहीं वो पड़ोसी मुल्क का कोई घुस्पैटिया था या हमारी जमीन का कोई टेरिस्ट ओवर ओजी हमारी लेटिस्ट इंफर्मेशन के मुताबिक वो यहीं जोनाबाद की पहाड़ियों के पीछे गए हैं गुड मैं बहुत जल्द वहां पहुंच रहा हूं वो कभी भ लेट्स को लेफाड यार मैंनू सरली एक जोक याद आगया हां जी तुनाता हूं तीन वीडियां आपस में बातने कर रही थी पहली बोली मैं कल की पाटी में तो काले कपड़े पहन के जाओंगी क्योंकि मेरे हजबेंट के बाल बिलकुल काड़े हैं दूसरी बोली मैं तो क्योंकि पाटी में जाए नहीं सकती क्योंकि वो कुछ पहनी नहीं सकती थी उसका आधबेंट तो बिलकुल गंजा था ना इसकी जञा आएए उस गदार अलबक्ष को पुलिस स्टेशन में उड़ा देना चाहिए दभाए सुल्तान उसे पुलिस स्टेशन में मारने से क्या होता पता है लाला कानून का मुझरिम बन जाता है और हम कानून के साथ खेलते हैं बक्तावर, कानून को हाथ में नहीं लेते भाईजान, यानि वो हराम खोर जिन्दा रहेगा और एक दिन हमारे लिए नासूर बन जाएगा लाला जिसे पालना जानता है उसे मिटाना भी जानता है आज रात अलबक्त सोएगा मौत की गहरी नींद मैंने बंदोबस कर दिया है उसका लाला का इकबाल बुलंद हो वक रुआएगा अलबक्त सोएगा बुलंद हो कि आपिश्काप प्रे कि अभी गौश्च पिल जी इनाली Holmes चारों गर्ञटी आलोगा कि यहाँ आओ अली खान उस हराम खोर को खतम कर दिया ना लाला आपके कहे मुताबिक हमने अलबक्ष को मारने की तैयारी कर ली थी इससे पहले कि हम को एक्शन करते वह हवालात की सलाखे तोड़कर फुरार हो गया तो अलबक्ष पुलीस की किरफ से निकल गया तो ओ फरार हो गया अब मुझे तेरी भी कोई जरूरत नहीं है भाई जान भाई जान वो इसकी लाश को उठाकर पुलीस थाने में डाला आपके की तोड़कर पुलीस थाने में डाला है और हवलदार नजीब से कहो रिपोर्ट में लिखे की अलबक्ष इसे मारत फरार हो गया प्से जो गुलमस्तान को सरत पार से उठा लाया वो यकीनन हमारे लिए भी मुसिबत बन सकता है लेकिन उसे लाला की ताकत का अंदाजा नहीं फाड़ के रगदूआ साले को मुझे आजाद कश्मीर का वजीर आजम बनना है वो तुम्हे बन के रहूँ तुम लोग पूरी वादियों में मौत का साया बन जाओ और वो नमक हराम अलबक्ष कहीं भी छुपाओ उसे अपनी किरफ में लेलो ओम जय जगदीश हरे स्वामी जगदीश हरे अग्द जनों के संकत तास जनों के संकत शन में दूर करे ओम जय जगदीश हरे ओम जय जगदीश हरे सत्या मुझे माफ कर दो शिवा भीया मुझे माफ कर दो मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई मैं गुनेगार हूँ आपका आपके भाई का आपके सारे परिवार का मुझे माफ कर दो मुझे माफ कर दो तुझे तेरी भूल का एसास है यही तेरा प्रैश्च थे अलबक्ष नहीं शिवा भाया मेरे गुना इतनी आसानी से नहीं मिटेंगे मैंने इन हातों को सत्य पर उठाया था पर आज के बाद यहात उन लोगों पर उठेंगे जिन लोगों के साथ में गलत रहा पर चल पड़ तो अपनी दुआओं में मुझे याद रखना अगर सिंदा लोटा तो हम मिलकर खुश्यां बाटेंगे आज मैं आप लोगों के पास बस इतनी दुआए लेने आया था मुझे आशिरवादी जी भया आशिरवादी जी मुझे आशिर आशिरे हुआओं dengan के बाल नही लिए हैंподैश इस इतनी दिसक पासिते नह प्राइब हो जैशिव शांग तरह हो जैशिव शांग तरह हो अलबक्ष तू विजैय हो हम सब की दौाएं तेरे साथ हैं अब तक मैं जाने में गुनाह करता रहा और यहां कर चादर चड़ाता रहा मुझे माफ कर दीजीगा पर आज के बाद मैं उन गद्दारों को खतम करने की कसम क्वाता हूं और बादा करता उन्हें निस्तो नाबूत करने के बाद ही यहां चादर चड़ाने आऊंगा अँड़ा नहांदा hon कि उन्यार इस कि ए जल वो फैंदा उन्याद कि ए ए civर भल भल नहांदा वहांदा झाव भान समस् fellow व concerning कि अपने रास्ते पर हूं नवाब अलबता तू अपना रास्ता पीछे छोड़ाया पाकिस्तान में और हिंदुस्तान से गद्दारी करने वालों का रास्ता सीधे कब्रस्तान जाता है हुआ अ कैंचे रास्तान जाता है अरे अरे घोड़े पर किसकी लाज़ है यह तो लगता है लाला का भाई है लाला इस सरजमीन से मैंने आज एक गुनिगार का बोज़ कम कर दिया इस जंग की शुरुआत हो चुकी है अंजाम का इंतजार करना हमाँट! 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 जिला लाणा जिला तेरे हर भाइ की मौत की चीक इन वादियों में गुझेगी और तु एक-एक की कबर पर सरपटक पटक के रोएगा मेरा जेफिते दने तेका तो propos कापतर पर रोने वाला कोई भी नहीं होगा उत्मा जुख अजय है तो समय है है ना मेजर किसी ने ठीक ही कहा है कि ये धर्ती पर जन्नत है लेकिन इस जन्नत को किसी की नजर लग गए देखना ये एक दिन फिर से जन्नत बनेगा ज़रूर सोनिया हमारे इंटेलिजन्स ब्यूरो ने जिस टेरिरिस का स्केश तेयार किया है उसकी तुम जोनाबाद में इं दो लिए इसके भाइर में बातें करेंगेैं बरूप छुरू होगो कर दो कर दो कर दो कर दो हाँ लाला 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 चम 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 बोले पाया पिया तुने ये क्या किया मुझे चुलिया हो ने चुई मुई से मट गई तेरी बावों में ये क्या किया मेरे पिया ये क्या किया ओ ओ सनम ओ सनम ओ सनम मेरी दिल रुबा मेरी बावों में आभिजा मैंने चुलिया हो तुछुई मुई सिमट गई मेरे बावों में तो क्या हुआ जो छुलिया तो क्या हुआ जो तो क्या है तो क्या हुआ मन में कोई प्यास है, मन में कोई आग है भीगे भीगे लगों के जाम ले कैसा मेरा हाल है, कुछ भी नाख्याल है मेरी बस में नहीं मिरा जीया ओ सनम, ओ सनम, मेरी दिल रुबा, मेरी बाहों में आभी जा स्कत्र जाते स्थेять कि क्तिनी नाख्याइन नहीं वरी तिल Augm कैसे राक मैं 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 आड़ारा आड़ा ये रवाइन पी Alto प्रकू anda करे दाने सिब्सक्त दाता है आखों में खुमार है दिल भी बेकरार है बेखुदी मुझे पेछाई प्यार की आखों जादू तेरा चल गया चल मेरा धर गया ये शरारत है मेरे यार के मतर इस अदा पे मल गया चम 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 बुले पाया पिया तुने ये क्या किया मुझे छूलिया हो मैं चुई मुई से मट गए तेरी वावों है तो क्या हुआ जो छूलिया तो क्या हुआ जो छूलिया तो क्या हुआ ऩजो इसुन रह आसी नहार चौत मैंसे टो सुच जो इसुन है। हुआ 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 है पार आ आपिछी सकासरा यह fala लुए हुआ strikes बिजाओ म MARY मचा सुचे बालो परणाओ lucky अाजाओ लग लगा हुआ लगा हुआ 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 बैस्टा, बर्फार्स छोड़ो, हुटो जी हुटो जो चालाँ Sali Sali, लिए लिए, छोड़ दो Sali को पकड़ गरा कुझे Sali, तेरे यार ने मेरा भाई का महाढ ड़ा आज मैं तेरी वहा हालत करूँगा तू कहीं की भी नहीं नहीं और तेरी हालत देखकर तेरा वह कमीना यार किहीं भी चुपा हो दरूर सामने आएगा पकल गरागा उत्तालीको पकल गरागा उत्तालीको पकल गरागा चोड़ दो मुझी पकल गरागा झाल पकल गरल झाल जर्फ पकल गरागा घॉत कर दो ago तुम ठीक हो ना क्या नाम है तुम्हारे नर्गिस कौन थे ये लोग लाला के आदमी थे ये लाला कौन है हमारे गाउं का सबसे बड़ा आदमी है पूरे गाउं का सरपरस्त है सब ही लोग उसी का हुकुम मानते हैं ये लोग तुम्हारे साथ जबरदस्ती क्यों कर रहे थे अलबक्ष का पता जानने के लिए, यह अलबक्ष कौन है? मैं अलबक्ष से महबत करती हूँ उन लोगों को तुम्हारी महबत पर अतराज है नहीं, पिर? अलबक्ष कल तक इन लोगों के साथ काम करता था लाला का सबसे हमानधर और वफादार आदमी था मगर जब उससे पता चला कि इन लोगों का साथ देकर वो गुना कर रहा है तो उसने खुद को इन से अलग कर लिया ये अलबक्ष क्या काम करता है साब जी, मैं अलबक्ष को खुद अपने साथ लेकर आती हूँ वो आपको बताएगा इन लोगों के बारे में भी और अपने बारे में भी साब जी, अलबक्ष बहुत नेकी इनसान है आपको खुदा का वास्ता जिस तरह से आपने मेरी हिवास्त की उसी तरह अलबक्ष के भी मदद किजेगा ठीक है, अपना ख्याल रखना हूँ अपना ख्याल रखना हूँ अपना ख्याल रखना हूँ इले में वाल नची इसे लिवमेशों ट्राजव करवास्ति यहां की अछेशों पर्फ़ेयशे tide वाए उसका नाम है अरभाविय है साथमील इसके जरीश ब्लीवान लिक्टेह एक्टेहर में लुटेंगे वार्वाथ प्रीकित्र देस्ट कर दो देल्ट बन दील शारीवन अटर देनल डोट कर दो यू टर्रस्ट यू अनर अर्रेस्ट झाल झाल से परेंट अकला बाम स्टीक है दो भीसाट्रेकर अकला पूर साओगा है आम घाहे सा छोड दूना दूना टाल प्लेंड दॉना भाणा प्लेंड दूना अल-घाट्रा अवा क्यों से दूनाइडि अविए झाल आप जानते हैं आप किसको मारने जा रहे हैं। हीज अलबक्ष। इसी के बार में तो मैं आपको इंफिमेशन दे रही थी। कल तक ये लाला के साथ काम करता था। लेकिन आज ये खुद लाला के खिलाफ खड़ा है। साब जी, साब जी, साब जी। यही तो है मेरा अलबक्ष साब जी। और अलबक्ष, यही तो है वो साब जी। जीनों ने तुम्हाने नर्गिस की इज़त लाला के दरिंदों से बचाए। मैं लाला के बारे में जाना चाहूंगा, अलबक्ष। यह जखीरा में ने लाला के भाई नवाब को मार के अपने कबजे में लिया है। और लाला के खिलाफ जंग का एलान कर दिया साब जी। ऐसे न जाने कितने हत्यारों के जखीरे लाला के हवेली में पेवस्त हैं। यह क्या कर रहे हैं साब जी। तुम्हें आर्मी कस्टिडी में ले रहा हूं शुक्र करो कि तुम जैसे खतरना टेरिरिस्क को मैंने गोली नहीं मारें साप जी यह अब क्या कर रहें साप जी अलबक्ष यह सब जोनाबाद की भलाई के लिए कर रहा है मेरे अलबक्ष को छोड़ देती है अब अलबक्ष का जो भी वैसला होगा वा आर्मी है कोज़ महीं होगा आजी, मैं आजबाट! वो गद्दार अलबाक्ष पुलिस के शिकंजे से तो फरार हो गया था पर अब आरमी के किरफ्त में आ चुका है किसने किरफ्ता आप किया उसे? मेजर पताब सिंग ने मेजर पताप सिंग उसे एक कयामत तक नहीं छोड़ेगा और इसी दौरान हमें अपने मनसूबों को कामयाप करना होगा लाला इन्शाला हम लोग यहां गाओं से कब्जा करना शुरू करते हैं और तुम लोग पहारों से फौजी ठिकानों पर हमला करो अल्ला हाफिज लाला, खुदा हाफिज साब ची, यहाल बख्ष को छोड़ देजी, छोड़ देजी ले चलो उसकी माश्यूका को मैं ले जिस मकसद के लिए तुमें करिफ़तार किया था, वो पुरा हो गया मैं समझा नहीं साब जी तुम आर्मी की कस्टेडी में हो, मैं यह लाला को दिखाना चाहता था अब उनका काटा निकल गया है, इसलिए वो पाकिस्तानियों के साथ मिलकर जल्द से जल्द घुस्पैट शुरू कर देंगे लाला और सरत पार के लोगों को रोकना होगा साब जी अधियार किसी महफूस जगह पर छुपा देना, ताकि दुश्मनों के हाथ न लगे अलबक्ष, मैं तुम पर बहुत बड़ी जिम्मेदारी सौम के जा रहा हूँ साब जी, भले ही हमारे मजब अलग अलग हो, पर हमारा मुल्क तो एक है, जब तक हम एक दूसरे पर भरोसा करते रहें और अपनी अपनी जिम्मेदारियां ठीक से निभाएं, तो कोई भी दुश्मन हमारे मुल्क पर आग भी उठा कर नहीं देख़ता तुम जैसे मुसल्मानों का इमानी हिंदोस्तान की शान है, अलबक्ष लेट्स को कैप्टेन आर्मी इंट्रिजेंस रॉप, किसरी भी आतंग वादियों के बारे में कोई रिपोर्ट नहीं दिये और नहीं बार्डर पर कोई आर्मी मोमेंट या प्रॉक्सी वार जैसी सिचुएशन की कोई रिपोर्ट है सर्, आर्मी इंट्रिजेंस और रॉक किसी इंफोर्मेशन को देने में नाकामियाब हो जाएं तो क्या हम लोग हाथ पे हाथ रखकर बार्डर की तरफ से बेफिकर हो जाएंगे सॉरी मेजर मैं सिर्फ एक तुमारे कहने से इतनी बड़ी तादाद में फौजे ताकत बार्डर पर नहीं बेच सकता क्योंकि तुम एक ऐसे आदमी पर यकीन कर रहे हो मेजर प्रताप जो कल तक हमारे दुश्मनों से मिला वा था इस इंफर्मेशन के पीछे को साजिश भी तो हो सकती है अगर मैं देश भक्त और देश द्रोही में फारत में ही पहचान सकता तो मुझे आर्मी से रिजाइन कर देना चाहिए सर्टों के दिमोशनल में जप्रताप देखो मैं इतने जवानों को रिस्क नहीं ले सकता पर फील तूफान और अवलांच उसमें मैं अपने जवानों क अगर एक भी जवान अवलांच या तूफान में मेरी वज़े से मारा गया यू कोट मार्शल मी सर्टों के सामने भी तो हमें जवाब देना होगा पड़ोसी मुल्क वाले हम पर ये इल्जाम भी तो लगा सकते हैं कि पहल करके हमने हमला किया था पूरी दुनिया जानती है स अगर प्रताप ट्राइट एंडरस्टान माई प्रॉब्लम मेरे हाथ बंदे हुए हैं तुम्हारी मदद करने के लिए मुझे ब्रिगेड और इविजन हेटक्वाडर्टरस की सिलहा लेनी पड़ेगी अगर मैं ब्रिगेड और डिव हेटक्वाडर्टरस के भरोसे बैठा रहा तो जवाब आने से पहले दुश्मन कश्मीर पहुंचाएगा सर्थ आप अपनी पॉमालिटीस पूरी कीजिए और अपनी ड्यूटी पूरी करता हूँ Sir, I am with you. I will always be with you. नमस्ते और अदाब फॉजी भाईयो आज का पहला गीत इनकी फर्माश पर हवलदार अब्दुलकादर सुवधार दान सिंग और राजपूत रेजिमेंट के कैप्टन दिले सिंग होई मैं राम आकिया होई मेरा नाम आ वगिया होई किस दिछानि मेरा जीक आखकेश और कर्तव्य किस संसना की हवाओं में जूं जाएए कर चले हम्तिदार जानोतन साथियों अब तुमारे खवाले वतन साथियों कर चले हम्तिदार जानोतन साथियों अब तुमारे खवाले वतन साथियों कर चले हम्तिदार जानोतन साथियों अब तुमारे खवाले वतन साथियों सांस भमती गई, नब्स जमती गई, फिर भी बढ़ते कदम को न हुक ने दिया, कट गए सर हमारे तो कुछ रम नहीं, सर दिमाले का हम ने न धुक ने दिया, मर्च मर्चे रहा बादु पन साथियों, अब तुमारे हवाले वतन दाथियों, कर जले हम सिचा जान दाथियों, अब तुमारे हवाले वतन दाथियों, जिन्दा रहने के मौसम बहुत है मदर्ड जान देने की रुठ रोज आती नहीं, हुस्न हर इश्क दोनों को रुस्वा करें, वो जवानी जाखों में नहाती नहीं, आज धरती बनी है दुलहन साथियों, अब तुमारे हवाले वतन साथियों, कर चले हम सिदा जान तन साथियों, अब तुमारे हवाले वतन साथियों राह कुर्बानियों की नवीरान हो, तुम सजाते ही रहना नए खाफिले, पंदे का जश्न इस जश्न के बाद है, जिंदगी मात से मिल रही है गले, बाद लो अपने सर से कफन साथियों, अब तुमारे हवाले वतन साथियों, कर चले हम सिदा जान तन... प्रुट्यार्ट अल्बार्ट कर आप! पाक्जा कुट्टों! साप्जी, साप्जी, सा... साप्जी, लाला, तुमने तो कहा था कि अलबक्ष को मेजर प्रताप सिंह ने गिरफतार कर लिया है, लेकिन वो तो बादियों में मौत का साया बनके घूम रहा है, उसके हाथों मेरे कई साथी शहीद हो गये लाला, अगर तुम एक अलबक्ष को काबू में नहीं कर सकते तो फिर पूरे कश्मीर को खाक आजाद कर वाओगे, मुझे आकरी मुगद और गलमस्तान, अलबक्ष का जनाजा नहीं उठेगा, वो जिन्दा दफन होगा मेरे हाथों, और हमें आजादी मिलेगी, इन्शाललाम कामयाब होंगे, आमीन, सम्म आमीन, खुदा हाफिज लागा, खुदा हाफिज, सर, मैंने चुट्टी कैंसल करा दिये, मैं गाव नहीं जाओगा, इसमा को छोड़कर, आप उसमा के पास तभी जाओगा, जब हम मुझे बुलाएगी, ओए, एक पॉजी अपनी लाइफ में दो ही तरह से मशूर हो सकता है, या तो उसे परमवीर चक्र मिल जाए, या उसका नाम रेडियो पर आ जाए, और जब तुम लोग मेरी पसंद का गाना सुनोगे, तो सुनते रह जाओगे, हाँ, सारे जहां से अच्छा, हिंदो सिता हमारा, हमारा, सारे जहां से अच्छा, हम बुले है इसकी, ये गुल सिता हमारा, हमारा, सारे जहां से अच्छा, इंदो सिता हमारा, हमारा, सारे जहां से अच्छा, हमारा, हमारा, जहां से फजहां से अच्छा, का अच्छा, अच्छा, का च्छा, मॉ्दाओ, क् गज़ agora ऑख प।, अच्छा, का अच्छा, क् था दिए सकता हमारा हमारा तार्या, अलबक्ष हमारा ट्रांस्मीटर बरबाद हो चुका है खोला बारूद और हत्यार भी इतने नहीं कि हम ज्यादा देर तक दुश्मन का सामना कर सके हैं इसलिए हेड़क्वाट्र को इंफ्रमिशन देने के लिए हम दोनों को नीचे कंट्रोल पोस्ट पे जाना पड़ेगा ख्याल रहे हिंदुस्तान की इस पोस्ट की हिफाज़त की जिमेदारी तुम दोनों की है आप बेफिक्र होकर जाएए साब जी अलबक्ष ने आप लोगो में हिंदुस्तानी खून तो है इंशाला जब तक इस जिसम में सांसे हैं दुश्मान कश्मीर का एक जर्रा भी नहीं ले जा सकता है है हुआ है हुआ है आगे साब शी मेजश साब आ गए सब्सक्राइब सब्सक्राइब चोड़ो मुझा अपने से मार दिया तो ये बेनामी की मौत माना जाएगा इसकी मौत पूरे जानाबाद के लिए सबक होनी चाहिए हम इससे गाउं के पीचो बीच मारेंगे ताके कोई भी आपके खिलाब बगावत्ता कर सके हाँ तो ठीक है को अजया शेयर लेजाओ उसे और इसकी मौत के साथ साथ इसकी मास्युका नर्गिष को भी खणम कर देना और दोनों को जोनाबाद के बीचों पीच्ष दफन कर दो और पूरे जोनाबाद में आजादी का एलान कर दो और मैं खुद फुल्मस्तान के इस्तिकबाल के लिए जा रहा हूं कि उसके आते ही सबसे पहले में जोनाबाद के पुल को उड़ा दूँगा ठीक है ले जाओ इसे लिजाओ ले चलो इसे कि अज़िए असलाम अलेकुम गुलमस्तान वालेकुम असलाम लाला हमने हमारे वादे के मुताबिक अलबक्ष को गिरिफतार करके उसे जिन्दा दफन करने के लिए भेज दिया है आप अपने मुझाइदिनों के साथ आकर जोनाबाद को अपने कब्जे में ले लो एक जोनाबाद की क्या बात करते हो लाला इन्शाला कल श्रीन अगर के डल्ज हिल के शिकारे में बैठके हम फ जगा आजाद कश्मीर के तारीख में आपकी होगी आमीन खुदाहाफिज खुदाहाफिज चलाओ ले जाए से और लग्वाद कमीन को लोरा के हक्म से जौन अबाद के अवाम को ये इतला दी जाती है कि आ इससे जौन अबाद ऐक अज़ाद मुल्क है और जल्द ही पकिस्तानी फाजे इसकी इफाज़त के लिए यहां पाँच जाएंगी जिस ने पेस की आजादी से इंकार किया वस्त का भी वही हश्रोगा जो इस घजार अलबक्ष का हुआ है हमारा पर्चम लहरा देही इसे गोल्यों से भून दिया जाएगा फुरा सम्लागरे रजाक वही हुआ है कर दो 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 कर कि अब एल्ग पाने हो एक उड़िए। कि अचि को अचि को अचुछ खाय को अजय को कि म kleको करता ओल भी यिवा... कि अचंच लूग कि आ वाल! किlus च póमा से करता जब ख खाम प्रसम कि असने हम लुट कर दो, आपकारो, एप रांको खोली लगी, सत्या चल्दी करो या मेरे मौला ये क्या हो रहा है हमारे जोनाबाद को इस छोटी सी जंदत को दुष्मनों से बचाना मेरे मौला दुष्मनों से बचाना दुष्मनों से बचाना ये जब दूंब तरह कि बचल दूंब नहीं डाव ज़य ज़ू एक वी को खेलो खार को तरशलों ये पच्ने ना बाए जिसकी ने धितन खुटों को अप्रे घर में पना दी है उसे गोलियों से भूंत या जाएगा आप रुक जो यह क्या कर रह milestone रुक जो रुक जो यह क्या क्र रह mo сторон जीहाद के नाम पर विभा आसे जाना कुम्रा आसे जा रहा है जहाए है के आए हरो blades, उपस वही तुम्हारा हल है और आ हमात करो हमात कर保 हमात लाला और गुलमस्तान के साथ पाकिस्तानी फोजी हमारे मुल्क पर हमला करने आ रही है उन्हें रोखिए साबजी अलभक्ष जो हत्यार उनके लें वो कहा हैं अनुमान मंदिय के पास साब जी एधर गाहमालों को बचाना है उसलों को मैं अगलोर्स अाय। «चला अगलोड़ इंडलोर्स कर दो बाल कि आगलोर्स हमें राओ दो इंडला क्या ment heut राओ हमया हमें यांताया इंडला का insurance झाल झाल कर दो कर दो कर दो है! कर दो कर along ORY जो जो मो pew I can't mind जो हम जो कर दो कर दी आम aja कर दो कर दो कि युप भार दो घुप भारा दो अ हुआ। कि युप पर अँवान अे कि युप युप खर लुम कि युप कि युप कि युप व McMध ut आड़ो चरखरे बание ऱरणधन कर दो औरखरे व्ध चरखरे वट मेरे लाब खो वो वो बादब काईद कि इंडरुख इंडरु औरुख अव बादप मॉरुख पुरुख पुरुख रग। तुम लोग पहले जोनाबाद का प्रीज उना दो चलो करा तुमलाद के उनाद कर दो करता हैं, व दुमौदः प्रयाण बार कर क्लाद का व्रयाण जैँ कि बेस क्लाद कर दिल राल स winter Mireiaa झालो झालो यालो कर दो कर दो कर दो कर दो मा तुझ्जे दला मा तुझ्जे दला मा तुझे दला पाद तुझे देला पाद कफण अपने सर पर हम देखो वीर जवान चले ओ माँ ओ माँ पाद कफण अपने सर पर हम देखो वीर जवान चले एक तिरंगे के पीछे ये सारा हिंदु तान चले माँ तुझे दला माँ तुझे दला ना तक्री से ना तक्रार से पते मिलती हैं तो सिर्फ यलकार से तबला ना रेक तद्बीर अजा हाफाब वीर यह तुझे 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 जान हथेली पर रखकर हम अपना दीनादार चले ओ माँ, ओ माँ जान हथेली पर रखकर हम अपना दीनादार चले हस्ते हस्ते भारत मा हम तुझ पे हो तुर्बार चले माँ तुझे तला, माँ तुझे तला हसे बेच्चा, मैं किसमयेखs फिर्पाट मं तुक्तार, मत को तुझे तला, मत करते हैं किसमये देखने तुझे तीवन स्टारक्यों किसमये तंवें तनelyn झियाख़ों वाणेब मादेब में भाणेब दोन की सहिती है बनके हम तुबान चले भारत मां के वीर नहीं कम बनके हम तुबान चले एक तिरंगे के पीछे गे सारा हिंदोस्तान चले मां तुझे सलाँ मां तुझे सलाँ रुखवा कपी तीखा नहीं, जुकना हमें आता नहीं जब तक है जब तक है तन, पड़ते रहेंगे अपने कदम हिम्मत है जो तो रोक ले, धमकी जहन दर दे नहीं अपना लहू कहता है, हम वीर है मर्दे नहीं पूर डालो इस दुश्मनों को, जाच डालो इस सब को आज हम अपने खुन से धोएंगे तेरे चरज मा तुझे खलाम सब्सक्राइब सो तुश्मनों überhaupt अपने आज हया है, महीं रीडा, आज हम आफ जुश्मनों क्छे आज हम नच डाव ग्रिदा, और इतुश्च जाई लरो, इस जैकरी, अपनी जीत करो, जीत करो, जीत करो, जीत करो, जीत करऊ, जीत करो. बाए गुरुजी नाखाता, बाए गुरुुजी दीभाज़! बन्हुजने जफचे टो गजे जके यहाला जब कर अपने जब सेसे लेखे लेखे, जब जब से लेखे जब यहते है जब सेसे हैं कि अजब। कि गोलमस्तान कि दुनिया में कोई ऐसा मुल्क ही नहीं है जो हिंदुस्तान के तुकड़े कर सके लाला सुन बोल रहा एक हिंदुस्तानी तुम दूद मांगोगे हम खीर देंगे तुम कश्मीर मांगोगे हम जीर देंगे याद है जो ना बात पर किसी ने बुरी नजर डाली तो ये उसके सीने में उतार देना तू नहीं कहा था ना पाक से मिलकर इस जमीन को नापाक करने वाले लाला सुल्तान आज ये खंजर में तुझे सूच समयत वापस लुटाओंगा वन्दी मातरम सुचना सुपना मलय जैशितना साप जी? साप जी? नहीं साप जी? साप अम्मी, अब्बू, आज मैंने अपने दुछ्मनों पर फते हासिल कर ली मैं मेजर साप के लिए दुआ मांगने आया हूँ जो इस वक्त जिन्दगी और मौत से लड़ रहे हैं अल्ला हु अक्बर अल्ला हु अबड़ अल्ला हु अपर अल्ला हु अबड़ अपर अपरिशनी सक्सेश्वल यह शायद यह दुनिया का पहला के सैंगे इतनी गोलिया लगने के बावजूद मेजर परताब्स जिन्दा है और रिकवर होने के बाद बस कुछी दिनों में वो आपके सामने होंगे थैंक यू डॉक्टर इस अल्राइट कर दोस्तों भगवान की क्रिपा और आप सब की दुआओं की वजह से आज मैं जिन्ता हूं और भारत मा ने मुझे जाने नहीं दिया पांध का फन अपने सर पढ़ हम देखो वीर जवान चले एक तिरंगे के पीछे ये सारा हिंदू सान चले मा तुझे दला पांध झाल